Hi friends, welcome back to my YouTube channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी के पराठे। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपको सुबह की भागदौड़ में रोटी और सब्जी अलग से नहीं बनानी पड़ेगी। इससे आपके टाइम की भी बचत होगी और गैस की भी। इसे आप बच्चों को टिफ़िन या नाश्ते में केवल 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं पत्ता गोभी के पराठे। अगर इससे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने डेढ़ कप गेहूं का आटा ले लिया है और आधा कप बेसन लिया है। अगर आप चाहे तो खाली गेहूं के आटे में भी बना सकते हैं। इसे आप अपने ज़रूरत के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया लिया है, एक चम्मच अदरक लिया है कद्दूकस करके, एक चम्मच लहसुन लिया है कद्दूकस करके, और ये यहाँ पर मैंने दो कप पत्ता गोभी को कद्दूकस कर लिया है। पत्ता गोभी हमने ज़्यादा लिया है और एक मैंने प्याज को बारीक बारीक काट लिया है। अब हम एक एक करके इन सारी चीज़ों को आटे में मिला लेते हैं। अब हम इसमें बाकी के मसाले मिलाएंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच हींग, स्वादानुसार नमक। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक चम्मच अजवाइन ली है। इसे हम हल्के से हाथों में क्रश कर कर इसे मिलाएंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ऑयल डालने से हमारे जो पराठे हैं वो काफ़ी खस्ता बनेंगे, इसलिए हमें इसमें ऑयल ज़रूर डालना चाहिए। ये देखिए, हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर इसका एक नरम डो बना लेंगे। हमें एकदम से पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर हम इसका एक सॉफ्ट डो बनाएंगे। ये देखिए, इसका हमने एक अच्छे से सॉफ्ट डो बना लिया है। अब हम इसमें ऊपर से एक चम्मच ऑयल डालेंगे और इसे फिर से एक बार अच्छे से गूंद लेंगे। ये देखिए, हमारा आटा बिल्कुल भी बनकर तैयार है। अब हम इसे ढक्कन रखकर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे तुरंत भी बना सकते हैं। ये देखिए, 10 मिनट बाद हम चेक करेंगे, हमारा आटा अच्छे से सेट हो गया है। तो चलिए अब हम इसके पराठे बनाते हैं।
ये देखिए, उसी डो में से हम एक छोटा सा गोला तोड़ लेंगे। ये आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा बना सकते हैं। इसे हम अच्छे से हाथों में मसल कर इसे चिकना कर लेंगे और इसे सूखे आटे में डिप करके हम इसे बेल कर तैयार कर लेंगे। हमें इसे सूखा आटा लगाकर बेलन से हल्के हल्के हाथों से बेलना है। हम ये पराठा बना रहे हैं तो हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, थोड़ा सा हम इसे मोटा ही रखेंगे। ये देखिए, ये बड़ी ही आसानी से हमने पराठा बेल लिया है। अब हम गैस पर एक पैन रखेंगे और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं। उसके बाद हम पराठा उठा के पैन के ऊपर डाल देंगे और ढक्कन रख के इसे मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। दो से तीन मिनट बाद हम ढक्कन हटाकर इसमें ऊपर से भी ऑयल ग्रीस कर लेंगे। ऑयल लगा के हम इसे पलटी कर देते हैं और इसे दूसरी साइड से भी थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगा देंगे। ऐसे ही हम दोनों साइड से इसे अच्छे से सेक लेंगे। हमें इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेना है। ये आप देख सकते हैं, ये दोनों ही साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन सीख चुका है। ये देखिए, हमारा गोभी का पराठा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। उसी तरीके से मैं एक और पराठा बेलकर आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से अगर आप गोभी के पराठे बनाएंगे तो आपको इन्हें बेलने में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। हम जिस तरह से नॉर्मल रोटी बेलते हैं उसी तरीके से हम इन्हें बड़ी ही आसानी से बेल कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमने दूसरा पराठा भी बेल लिया है। अब हम उसी तरीके से इसे भी ऐसे ही सेक लेंगे। ढक्कन रख के पकाने से इनकी जो सारी सब्जियां होती हैं वो अच्छे से पक जाएंगी, इसीलिए पहली बार हमें ढक्कन रख के पका लेना है। उसके बाद हम इसे भी दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। ये देखिए, ये दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। ये आप देख सकते हैं, हमारा दूसरा पराठा भी बनकर तैयार है। ये देखिए, मैंने सारे पराठों को अच्छे से बनाकर तैयार कर लिया है। इस तरीके से पराठे बनाने से हमारा समय भी बचता है और हमारे गैस की भी बचत होती है। ये देखिए, हमारे पराठे जो हैं बड़े ही आसानी से टूट रहे हैं। ये बहुत ही खस्ता है और ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं।
अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.